Hello guys, welcome back to Jai maa vlog and cooking. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को Subscribe करिए, लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए bell आइकन ज़रूर प्रेस करिए। सो गाइस, आज हम लोग बनाने वाले हैं Aloo Gobhi ki sabji. सो चलिए हम लोग हमारे Aloo Gobhi ki sabji बनाना स्टार्ट करते हैं। Aloo Gobhi ki sabji बनाने के लिए हमने यहाँ देखिए वेसल ले लिया है, जिसमें मैंने वाटर ऐड कर लिया है। वाटर ऐड कर लेने के बाद यहाँ पे देखिए मैंने इसमें कॉलीफ्लावर ऐड कर लिया है, पोटैटो ऐड कर लिए जो मैंने ऑलरेडी वॉश करके कट कर लिए थे। उसके बाद यहाँ पे देखिए मैंने इसमें मटर ऐड कर लिए हैं। सो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, अब हम इस सारे सब्जियों को बॉईल कर लेंगे। उसके बाद अब यहाँ पे देखिए मैंने एक कढ़ाई ले ली है जिसमें मैंने ऑयल गरम करने को रख लिया है। ऑयल गरम हो जाने के बाद हम लोग इसमें जो वेजिटेबल्स मैंने बॉईल कर लिए थे वो इसमें ऐड कर लूँगी। मैंने इसमें से जो वाटर था वो सेपरेट कर लिया है। और ये देखिए अब मैं सभी वेजिटेबल्स इसमें ऐड कर लूँगी। ऐड कर लेने के बाद हमें इसे अच्छी तरह से भून लेना है। सो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं मैंने सभी वेजिटेबल्स इसमें ऐड कर लिए हैं। अब मैं इन्हें भून लूँगी। सो गाइस, मैंने सब्जियों को अच्छी तरह से भून लिया है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते होंगे। अब मैं इसे एक वेसल में निकाल लूँगी। सो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं मैं इसे वेसल में निकाल लेती हूँ। वेसल में निकाल लेने के बाद जो हमारा बचा हुआ तेल है उसमें देखिए हम लोग जीरा ऐड कर लेंगे। जीरा ऐड कर लेने के बाद हम लोग इसमें खड़े मसाले लेंगे। सो यहाँ पे देखिए फर्स्ट मैं इसमें काली मिरी, लौंग, तेज़पत्ता और ये दालचीनी ऐड कर लूँगी। सो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं मैंने इसमें सभी गरम मसाले ऐड कर लिए हैं। गरम मसाले ऐड कर लेने के बाद हमें इसे तेल में अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। सो जैसे कि आप यहाँ देख सकते होंगे मैं इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ। इन्हें अच्छी तरह से तेल में मिक्स कर लेने के बाद अब हम इसमें ऑनियन ऐड कर लेंगे। सो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं मैंने इसमें ऑनियन ऐड कर लिया है। ऑनियन ऐड कर लेने के बाद हम लोग ये ऑनियन को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। सो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं मिक्स कर लेंगे हम लोग ये ऑनियन को। सो मैंने ये ऑनियन को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है हमारे सभी गरम मसालों के साथ। सो गाइस, आप भी इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेने के बाद अब हम इसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड कर लेंगे। So guys, ginger garlic paste add कर लेने के बाद हमें जिंजर गार्लिक पेस्ट को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। सो गाइस, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं मैंने उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। सो गाइस, अब जब तक हमारे ऑनियन का कलर चेंज नहीं हो जाता तब तक हमें हमारे ऑनियन को अच्छी तरह से पका लेना है। तो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं हमारे ऑनियन का कलर चेंज हो गया है। अब हम इसमें देखिए टोमेटो ऐड कर लेंगे। ये टोमेटो मैंने ऑलरेडी कट कर लिया था। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसमें टोमेटो ऐड कर लिया है। टोमेटो ऐड कर लेने के बाद हमें देखिए इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। सो गाइस, मैंने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। मिक्स कर लेने के बाद अब हम इसमें मसाले ऐड कर लेंगे। तो चलिए अब हम इसमें मसाले ऐड कर लेते हैं। उससे पहले आपको इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। सो, अब मैंने इसमें वन टीस्पून सॉल्ट ऐड कर लिया है। अब स्वाद अनुसार सॉल्ट ऐड कर लीजिए। सो गाइस सॉल्ट ऐड कर लेने के बाद अब मैं इसमें one teaspoon turmeric powder add कर लूँगी, two teaspoon coriander powder, one teaspoon
जीरा पाउडर ऐड कर लूँगी।
one teaspoon red chilli powder add कर लूँगी और वन टीस्पून यहाँ पे देखिए मैंने इसमें गरम मसाला ऐड कर लिया है। उसके बाद मैं इन सभी मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। सो आप भी इन सभी मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। सो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं जो हमारा कलर है वो कितना औसम कलर आया है हमारा। अब हम देखिए इसे कवर कर लेंगे और थोड़ा कुक होने देंगे। सो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं आफ्टर फ्यू मिनट्स यहाँ पे देखिए मैं इसे ओपन कर लेती हूँ और जो हमारा कलर है वो कितना औसम कलर आया है। अब मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी, ध्यान रखिए ये जल ना जाए। सो यहाँ पे आप सकते हैं मैंने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। मिक्स लेने के बाद अब हम देखिए यहाँ पे मैंने वन कप यहाँ पे देखिए मैंने दही ले लिया है जो मैं इसमें ऐड कर लूँगी। सो गाइज़ मैंने इसमें दही ऐड कर लिया है। दही ऐड कर लेने के बाद यहाँ पे देखिए मैं दही को अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने दही को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और जो इसका कलर है वो चेंज हो गया है। उसके बाद हम लोग इसमें जो वेजिटेबल्स हम लोगों ने तेल में भून लिए थे उसे हम लोग इसमें ऐड कर लेंगे। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने सभी वेजिटेबल्स इसमें ऐड कर लिए हैं। आपको देखिए इसमें वेजिटेबल्स ऐड कर लेना है। वेजिटेबल्स ऐड कर लेने के बाद आपको सभी वेजिटेबल्स को अच्छी तरह से जो हमारा ग्रेवी है उसके साथ मिक्स कर लेना है। सो जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी और यहाँ देखिए मैं इसे किस तरह से मिक्स कर रही हूँ। मैंने इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और अब हम इसे कवर कर लेंगे और कुक होने देंगे फ्यू मिनट्स के लिए। सो गाइस चलिए मैं इसे कवर कर लेती हूँ और कुक होने के लिए रख लूँगी। सो ये आप देख सकते हैं मैंने इसे कवर कर लिया है। आफ्टर फ्यू मिनट्स में इसे ओपन कर लूँगी और आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया है, सभी मसाले अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं। सो गाइस हमारा ये आलू गोभी की सब्ज़ी रेडी है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे comment करके ज़रूर बताइएगा। अब मैंने देखिए इसके ऊपर कोरिएंडर भी ऐड कर लिया है और ये देखिए हमारी आलू गोभी की सब्ज़ी रेडी है। सो गाइज़ मुझे comment करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करिएगा और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर करिएगा। लेटेस्ट अपडेट जानने के लिए bell आइकन ज़रूर प्रेस करिए। सो गाइज़ आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching my video.